So hey guys, welcome to my YouTube channel. Guys आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे class 10th गणित, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और 101% ये प्रश्न आपके board एग्जाम में 101% 21 फरवरी को आपके board एग्जाम के पेपर में ही देखने को मिलेगा। और आप इन प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हो पूरा का पूरा, तो आप 21 फरवरी को पेपर में बिल्कुल तबाही मचा कर आने वाले हो, ठीक है। बिल्कुल क्वेश्चन को मैं डिटेल्स में समझाऊंगा और बिल्कुल बाकायदे समझाऊंगा, आपको 101% सभी क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे, ठीक है। ये जो प्रश्न है बिल्कुल वायरल पेपर के वायरल प्रश्न है जो कि board एग्जाम 2023 गणित के पेपर में आ रहे हैं, ठीक है। और 100% गारंटी कि board परीक्षा में यही प्रश्न आएगा, इससे बाहर आपके board एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं आने वाला है। तो सबसे पहला और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सिद्ध कीजिए कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। यहाँ पे रूट टू आ सकता है आपके board एग्जाम में, रूट थ्री भी आ सकता है, ठीक है। तो सभी के लिए एक ही ट्रिक है, अगर आप इसको समझ जाओगे तो जितने भी क्वेश्चन आएंगे board एग्जाम में ऐसा सभी को आप सॉल्व कर लोगे, ठीक है। तो एक क्वेश्चन ऐसा 101% आता है आपके board एग्जाम के पेपर। गाइस यहाँ पे आपको देखो इसको सॉल्व कैसे करना है, ठीक है। सबसे पहले इसको हल करने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पे रूट टू जो है ना, इसको मान लेना है कि यह एक परिमेय संख्या है, ठीक है। तो हम यहाँ पे मान लेंगे कि माना रूट टू क्या है, एक परिमेय संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे रूट टू एक परिमेय संख्या, यानी इसके विपरीत हम मानकर इसे हल करेंगे, ठीक है। संख्या है। अब देखो परिमेय संख्या क्या होता है, पी बराबर आपका होता है पी बराबर ये स, ये परिमेय संख्या होता है पी अपान क्यू, ठीक है। पी बाई क्यू के रूप में जो होती है परिमेय संख्या होती है। और यहाँ पे जो होता है क्यू इक्वल नॉट जीरो होता है, ठीक है। यहाँ पे परिमेय संख्या का मतलब दो हो सकती है, चार हो सकती है, तीन बटा की ग्यारह हो सकती है, बारह बटे के बाईस बटे के तेरह, इस तरह से हो सकती है, ठीक है। और ये बटा में होना चाहिए, यहाँ पे देख सकते हो कुछ नहीं है तो बटा में वन मान लेते हैं, ठीक है। चार के नीचे कुछ नहीं वन, तो ये क्या है बटे में है, ठीक है। तो परिमेय संख्या होती है पी बाई क्यू, तो हम यहाँ पे मान लेते हैं कि ये माना रूट टू एक क्या है, परिमेय संख्या है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा p by q equal root two, ठीक है। हमने इसे क्या मान लिया, एक परिमेय संख्या है। अब इसे हमें क्या करना है, यहाँ पे देखो पी और क्यू क्या है, एक पूर्णांक है, ठीक है। यहाँ पे आपको लिखना पी बाई क्यू एक क्या है, पूर्णांक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे पी बाई क्यू एक पूर्णांक है। इसके बाद हमें सॉल्व करना है, यहाँ p by q equal root two, ठीक है। तो हम क्या कर देंगे कि दोनों पक्षों का हमें वर्ग करने पर, ठीक है। तो यहाँ पे हमें लिखना है कि दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, ये आसान करने के लिए हम करते हैं वर्ग करने पर। तो यहाँ पे हम वर्ग कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका p का स्क्वायर अपान q का स्क्वायर इक्वल अंडर रूट टू का क्या हो जाएगा, ये स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। आप इसको चाहो तो इस तरह से भी लिख सकते हैं कि p बाई क्यू का whole square equal under root two का होल स्क्वायर, ठीक है।
तो इसको बाद में अगर आप खोलोगे तो ये आ जाएगा आपका p का स्क्वायर अपान q का स्क्वायर इक्वल। अब देखो यहाँ पे जब अंडर रूट टू होता है ना, इसका जब भी आप वर्ग करोगे रूट का, तो ये क्या होता है, जो अंदर संख्या रहती है उसी को लिखा जाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे अंडर रूट टू का स्क्वायर है तो यहाँ पे संख्या क्या है दो, तो यहाँ पे सिंपली हम दो लिख देते हैं, ठीक है। अंडर रूट टू का होल स्क्वायर टू होता है। अब देखो हमें क्या करना है, यहाँ पे p का स्क्वायर है, ठीक है, और यहाँ पे क्या कर देना आपको q दो ठो, q का स्क्वायर मतलब q दो ठो है, q इंटू क्यू अगर आप करते हो तो ये क्या आता है, q का स्क्वायर आता है, ठीक है। तो हम क्या इसको लिख सकते हैं, q का स्क्वायर की q इंटू क्यू इक्वल आपका हो जाएगा टू, ठीक है। अब क्या करना है, ये है p का स्क्वायर अपान q इक्वल आपका q को एक q को यहाँ पे भेज देना, तो ये हो जाएगा आपका टू क्यू, ठीक है। ये क्या हो जाएगा टू क्यू। तो यहाँ पे p और p का स्क्वायर और q क्या है, एक पूर्णांक है, ठीक है। ये किसमें है, ये आपका भिन्न में है, ठीक है। ये क्या है, भिन्न में, और ये किसमें है, गुड़ी गुणा में है, ठीक है। ये भिन्न में है और ये गुणा में है। तो ऐसा जो सिचुएशन है ये असंभव है। क्या है, असंभव, यानी ऐसी स्थिति में नहीं, परिमेय संख्या के बराबर एक परिमेय संख्या होना चाहिए। और यहाँ पे ये भिन्न है तो यहाँ पे भिन्न भी भिन्न के बराबर भिन्न रहना चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या है, इसके विपरीत है, ठीक है। तो ये लिख देंगे हम कि ये यहाँ पे हमारा p का स्क्वायर q क्या है, एक पूर्णांक है, एक भिन्न है, और ये नहीं है, ठीक है। इसको भी एक पूर्णांक और भिन्न रहना चाहिए, ठीक। इसका ये क्या है, विरोधाभास है, लिख देंगे इसको, ये इसका विरोधाभास है, अतः रूट टू एक अपरिमेय संख्या, ठीक। बोर्ड एग्जाम में आपको इसी तरह से सॉल्व करना, तभी आपको नंबर मिलेंगे। अपरिमेय संख्या है, ठीक है। बिल्कुल कुछ भी नहीं करना, इसी तरह से आपको सबसे पहले इसको क्या मान लेना है, परिमेय संख्या, दोनों पक्षों का वर्ग कर देना है। वर्ग करने के बाद आपको क्या करना है, इस क्यू को इस पार भेज देना है, तो ये क्या हो जाएगा भिन्नों के रूप में, और ये हो जाएगा गुणा के रूप में, जो कि इसके बराबर असंभव है, ठीक है। क्या है, असंभव है। तो देख हम लिख देंगे कि ये हमारा p का स्क्वायर q क्या है, एक पूर्णांक है, ठीक है। तो ये चीजें असंभव, तो ये क्या है, इसका विरोधाभास, अतः रूट टू एक क्या है, अपरिमेय संख्या है, ठीक है। इसी तरह से आपको बोर्ड एग्जाम में हल करना और आपको पूरे नंबर मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, और ये भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये थोड़ा सा अलग उससे लगता है, ठीक है। इसको कैसे लगाना, ये काफी important, very very most important question आप लिख लो, ये आपकी बोर्ड एग्जाम में आएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या ये दे रखा है कि पांच रूट टू एक अपरिमेय संख्या, ठीक है। सबसे पहले हमें क्या मानना पड़ेगा, मान लेते हैं हम कि माना पांच अंडर रूट टू एक क्या है, परिमेय संख्या है, संख्या है। तो परिमेय संख्या क्या होता है, p बाई क्यू होता है, और यहाँ पे q इक्वल नॉट होता है जीरो, ठीक है, q बराबर जीरो नहीं रखा जा सकता, तो आप इसे लिख देंगे p बाई क्यू के रूप में, ठीक है। तो यहाँ पे p बाई क्यू इक्वल पाँच अंडर रूट टू, ठीक है। तो यहाँ पे जो होगा आपका, इसको हम इस पार लिख सकते हैं पाँच अंडर रूट टू को, पाँच under root two equal P by Q, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका हो जाएगा ये हो जाएगा रूट टू, और ये चीजें गुणा में इस पार जाएगी तो भाग में हो जाएगी, नीचे डिवाइड में हो जाएगी, ये हो जाएगी पी अपान पाँच क्यू, ठीक है। ये समझ में आया आपको, यहाँ पे ये गुणा में इस पार गया तो यहाँ पे भाग में आ जाता है, ठीक है, नीचे, तो ये हो गया पी बाई क्यू, ठीक है। तो यहाँ पे पी बाई क्यू और पांच जो है एक पूर्णांक है, ठीक है। ये क्या है, पी क्यू और पांच क्या है, एक पूर्णांक है, पूर्णांक है, यानी कि ये क्या है, परिमेय संख्या है। आप इससे समझो कि ये परिमेय संख्या, ठीक है, और ये क्या है, अपरिमेय संख्या है। तो परिमेय संख्या के बराबर जब भी होगी तो वो परिमेय संख्या होगी, ठीक है। परिमेय संख्या के बराबर कभी भी अपरिमेय संख्या नहीं हो सकती। आपको लिखना है कि यहाँ पे P, P और यहाँ पे Q और यहाँ पे आप ऐसे लिख सकते हैं P अपान फाइव क्यू एक परिमेय संख्या है। क्या है, एक परिमेय संख्या है, संख्या है। तो रूट दो भी क्या होगा, एक परिमेय संख्या होगा, एक परिमेय संख्या होगा, ठीक है। जब ये परिमेय संख्या तो ये भी परिमेय संख्या होना चाहिए, लेकिन हमारी परिकल्पना गलत है। लेकिन यहाँ पे लिखेंगे लेकिन हमारी जो परिकल्पना है वो गलत है, ये चीज आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। परिकल्पना गलत है। यहाँ पे क्या है, रूट टू जो है यहाँ पे फाइव अपान फाइव और रूट टू है, ठीक है। ये क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, इसका विरोधाभास है, तो फाइव अंडर रूट टू क्या है, एक परिमेय संख्या है, ठीक है। आपको यही चीजें लिखना है, केवल परिमेय संख्या है, ठीक है। हमारे यहाँ पे पी अपन फाइव क्यू एक परिमेय संख्या, तो रूट टू को भी क्या होना चाहिए, एक परिमेय संख्या होगा, लेकिन हमारी यहाँ परिकल्पना क्या है, गलत है, अर्थात रूट पांच अंडर रूट टू क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। यहाँ पे लिखना पांच रूट टू एक क्या है, अपरिमेय संख्या। इसी तरह से आपको board एग्जाम में इस क्वेश्चन को सॉल्व करना, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की द्विघात समीकरण three x square minus two root six x plus two के मूल ज्ञात कीजिए, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहले आपका जो ये समीकरण दिया इसकी तुलना हम एक दूसरे समीकरण से कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे three x square minus two under root six एक्स प्लस टू, ठीक है, आपको दिया है करके लिखना है, बराबर जीरो की तुलना तुलना एक्स स्क्वायर, ठीक है, plus b x plus c से करने पर, ठीक है, इससे हम कर देंगे तो यहाँ पे ए की जगह पे हमें क्या मिल जाएगा, तीन मिल जाएगा। एक्स स्क्वायर है तो इसे नहीं लेना है, ए की जगह पे क्या मिला, तीन, तो हम लिख देंगे ए बराबर तीन और बी बराबर क्या मिल जाएगा, minus two root six, b बराबर minus two under root six और सी बराबर क्या मिल जाएगा आपका, टू, सी बराबर आपका हो गया यहाँ पे केवल और केवल टू, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमें क्या लिखा है, द्विघात समीकरण की हम विविधकर का सूत्र लगाएंगे, ठीक है। यहाँ विविधकर डी बराबर होता है, ठीक है, विविधकर को डी से दिखाते हैं, विविधकर बराबर जो होता है वो होता है आपका बी का square minus four A C, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे बी का square minus four A C. अब देखो यहाँ पे डी हम सॉल्व कर लेंगे इजीली, बी का स्क्वायर कितना है, ये है minus two under root six का ये हो जाएगा स्क्वायर है तो ये हो जाएगा स्क्वायर माइनस फोर, फोर है तो फोर लिख देंगे, ए की वैल्यू क्या है, तीन है, इंटू तीन गुणित सी की वैल्यू क्या है, दो है, तो यहाँ पे हमने पुट कर दिया, ठीक है। इसके बाद डी इक्वल आपका आ जाएगा, अब देखो इसका हम वर्ग करेंगे ना तो माइनस का वर्ग करेंगे तो ये क्या हो जाएगा प्लस, और दो का वर्ग करेंगे तो दो दूना के चार हो जाएगा। और हमने बताया कि अंडर रूट जिसमें भी होता है उसका अगर वर्ग करते तो वही संख्या लिखाती है, तो ये छः तो छः लिखा जाएगी, माइनस इसका गुणा इसमें चार त्याग की बारह और बारह दूना के चौबीस, ठीक, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका चौबीस, और यहाँ पे डी इक्वल आ जाएगा आपका चार छके चौबीस, और यहाँ पे चौबीस है ये है, ये चौबीस से चौबीस क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो डी इक्वल आपका आ जाएगा जीरो, ठीक है। तो ये क्या है, डी बराबर जब भी आपका जीरो आए तो ये समझो आपकी ये मूल इसका क्या है, समान है, ठीक है। तो जब मूल समान है तो इसके लिए हमें एक सूत्र लगाना होता है जो कि विविधकर का ही सूत्र है, ठीक है। एक्स बराबर होता है आपका minus b plus minus under root d, ठीक है, डी लिख दो आप या बी का square minus four A C भी यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। या तो आप इसको मत भी लिखो, अगर जीरो आया ना तो इसे नहीं लिखोगे तो भी काम चलेगा, अपान टू ए होता है, ठीक है। तो इसके बाद हमें क्या करना है, माइनस बी के जगह पे वैल्यू रख देना है बी का, बी का कितना वैल्यू आया है माइनस टू रूट सिक्स, तो हमें क्या रख देना है, माइनस साइन लगा है तो यहाँ पे लिख देंगे, और बी की वैल्यू क्या है minus two root six, minus two root six, ठीक है। इसको ब्रैकेट में कर देंगे, फिर प्लस माइनस डी की वैल्यू जीरो है, डी की वैल्यू क्या है जीरो, अंडर रूट जीरो आप रख दो, फिर टू है इंटू ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू हमने यहाँ पे थ्री निकाला है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, थ्री को रख देना है, सॉरी थ्री को रख देना है, ठीक है। तो यहाँ पे x बराबर आपका क्या आ जाएगा, माइनस माइनस मिलकर हो जाएगा प्लस, ठीक है, इसे नहीं लिखा जाता है, टू अंडर रूट सिक्स और इसका तो जीरो का जीरो ही हो जाएगा, इसका कोई वैल्यू नहीं है, और ये हो जाएगा तीन दूना के छः, ठीक है। या तो आप ऐसे दो गुणित तीन लिख सकते हो, दो से दो कहाँ हो गया, खत्म हो गया। तो यहाँ पे हो जाएगा रूट सिक्स अपान थ्री, ये आपका क्या है, मूल है, ठीक है। ये एक मूल तो यहाँ पे निकल गया और एक मूल आपको इस तरह से माइनस वाले पे करके निकाल देना, तो वो भी कितना आएगा, उतना ही आएगा, ठीक है। ये तो हमने प्लस वाला पे करके निकाला था, फिर माइनस वाला पे भी निकालोगे तो इतना ही आएगा। तो यक्स बराबर जो आपका मूल आ जाएगा वो रूट सिक्स अपान थ्री आ जाएगा, ठीक है। ये आपकी क्या है, मूल है, और आपको इसी को क्या लिखना है, आंसर लिख देना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना, सभी क्वेश्चन इजी, केवल आपको समझने की जरूरत है, ठीक है। इसमें कुछ मेहनत करना पड़ा, कुछ भी नहीं करना पड़ा, और देखने में केवल थोड़ा सा टफ लग रहा था, लेकिन कुछ भी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस बारह बराबर जीरो के मूलों के व्युत्क्रमों का योगफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखो ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में ऐसे जरूर आते हैं, ठीक है। तो इसे कैसे सॉल्व करना है, तो यहाँ पे समीकरण दे रखा इतना कि मूलों के व्युत्क्रमों का योगफल ज्ञात कीजिए। मान लेते हैं मूल जो है, हम ये मान लेंगे कि माना जो मूल है हमारे मूल अल्फा और बीटा है, ठीक है, अल्फा और बीटा है, तब तब के लिए आपको क्या करना है, मूलों का योग हमें निकालना है। सबसे पहले क्या निकालेंगे हम, मूलों का योगफल और गुणनफल दोनों पूछ रखा है, तो मूलों का योगफल, योगफल जो होगा आपका, देखो इसके लिए एक सूत्र होता है, ठीक है, माइनस ये बराबर है इस तरह से, माइनस एक्स का गुणांक अपान में, ठीक है, अपान में एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है। अब यहाँ पे एक्स का गुणांक का मतलब क्या हो गया, एक्स की वैल्यू, ठीक है, एक्स के यहाँ क्या संख्या लगा है, एक लगा है, ठीक, कुछ नहीं लगा तो एक मान लिया जाता है। यहाँ पे हो जाएगा माइनस एक बटे एक्स स्क्वायर का गुणांक के साथ क्या लगा है, सॉरी यहाँ पे एक्स है, ठीक है, ये एक्स है तो एक्स के साथ क्या लगा हुआ है, सात, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स का जो गुणांक होगा वो क्या होगा, माइनस सात, और इसके बाद एक्स स्क्वायर का गुणांक है तो यहाँ पे कुछ नहीं लगा तो एक मान लेते हैं, ठीक है, तो हो जाएगा आपका एक। तो यहाँ से आपका निकल जाएगा, ठीक है, ये माइनस है और यहाँ पे जो सात है ये भी क्या है, माइनस है, तो इसे भी हम माइनस में लिखेंगे, तो ये माइनस माइनस आपका मिलकर हो जाएंगे। ये मूलों का योगफल के लिए हम क्या लगाते हैं, अल्फा प्लस बीटा, ठीक है, अल्फा प्लस बीटा मूलों का योगफल, तो ये माइनस माइनस मिलकर प्लस सात हो जाएगा बट्टे के एक, एक को लिखो चाहे आप मत लिखो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे आप ये लिख सकते हो कि अल्फा प्लस बीटा बराबर आपका क्या आ गया, सेवन आ गया, ठीक है। अब हमें क्या निकालना, मूलों का गुणनफल निकालना है, मूलों का गुणनफल, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है ये। मूलों का गुणनफल इक्वल देखो क्या लिखेंगे यहाँ पे जो होगा ना, मूलों का गुणनफल अल्फा इंटू बीटा बराबर अचर पद, ठीक है, ये आप ध्यान देना, अचर पद अपान आपका होगा एक्स स्क्वायर का गुणांक। अब देखो इसमें अचर पद क्या है इस समीकरण में, अचर पद बारह है, ठीक है, इसके साथ कोई भी बीजी व्यंजक नहीं लगा हुआ है, तो ये कौन सा लास्ट वाला है, अचर पद। तो अचर पद आपका क्या दिया, अल्फा इंटू बीटा इक्वल बारह, ठीक है। एक्स स्क्वायर का गुणांक तो आप जानते हो क्या है लगा इसके साथ, कुछ नहीं तो वन मान लेते हैं, यहाँ पे वन, यानी कि टोटल आपका अल्फा इंटू बीटा बराबर जो आ जाएगा बारह आ जाएगा, ठीक है। अब हमें ये तो हमने योगफल और गुणनफल निकाल लिया, लेकिन यहाँ पे जो पूछा है वो व्युत्क्रमों का योगफल ज्ञात कीजिए। इन जो चीजें हमने निकाला है ना, अल्फा योगफल और जो गुणनफल, इनके व्युत्क्रमों का योगफल पूछा है, ठीक है। तो देखो व्युत्क्रमों का योगफल निकालने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना, यहाँ पे लिखना है ये व्युत्क्रमों का योगफल का योगफल, ठीक है। व्युत्क्रमों का योगफल के लिए हम एक सूत्र लगाते हैं वन अपान, अब देखो अल्फा बीटा हमने माना है तो अल्फा का व्युत्क्रम मतलब उल्टा होता है, ठीक है, उल्टा करेंगे तो ये एक बटा के अल्फा हो जाएगा और बीटा का व्युत्क्रम यानी उल्टा करेंगे तो वन अपान ये बीटा हो जाएगा, ठीक है। तो यही चीजें बोल रहा है, तो हम इसकी व्युत्क्रम का योगफल निकालेंगे तो वन अपान ये हो जाएगा अल्फा प्लस वन अपान बीटा, ठीक है। अब इसे हमें क्या करना है, अब इसे तिर्यक का मल्टीप्लाई करना है, बीटा का इसमें कर देंगे तो ये हो जाएगा बीटा प्लस अल्फा का इसमें करेंगे अल्फा अपान ये हो जाएगा, इसका मल्टीप्लाई इसमें होगा तो अल्फा अल्फा इंटू बीटा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमने बीटा प्लस, यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू निकाला है, यहाँ पे कहाँ पे अल्फा प्लस बीटा, ठीक है। ये वही चीज है, आप इसको इधर भी लिख सकते हो, ठीक है। हम यहाँ पे लिख देते हैं आपकी सुविधा के लिए, ये होगा alpha plus beta upon alpha into beta, ठीक है। तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू हम कितना निकाले हैं सात, और अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू कितना निकाले बारह, तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू सात है, अल्फा इंटू बीटा की वैल्यू बारह है। तो ये व्युत्क्रमों का योगफल जो आ जाएगा आंसर आपका सात बटे के बारह। ये काफी इंपॉर्टेंट है, आप इसको प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन आएगा केवल संख्या चेंज किया रहेगा, समीकरण चेंज किया रहेगा, लेकिन जो प्रोसेस है आपको इसी तरह से पूरा का पूरा लगेगा, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आ सकता है आपके board एग्जाम में, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको ये सात बटे बारह इसका आंसर आ गया। इसी तरह से आपको board एग्जाम में सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन गाइस, और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। दे रखा है कि निम्नलिखित समीकरण को हल कीजिए, ठीक है। आपको कैसे हल करना है बिल्कुल डिटेल्स में समझिएगा। ये सब question hundred one percent guaranteed question आते हैं board एग्जाम में, ठीक है। तो आपका जो देखो ये चीजें दे रखा है कि one upon x plus four minus one upon x minus seven equal eleven upon thirteen ये दे रखा कि x बराबर माइनस चार और सात को आप नहीं रख सकते हो, ठीक है, इतना बराबर इतना नहीं रख सकते हो। इसी तरह से आपको सॉल्व करना है। देखो इसको हल लिखने के लिए आपको सबसे पहले दिया है समीकरण लिखना है, ठीक है। दिया समीकरण आपका क्या है वो चीजें आपको लिखना है। यहाँ पे वन अपान एक्स प्लस चार minus one upon x minus seven, ठीक है, बराबर क्या है इलेवन अपान थर्टीन। और इसके बाद अब देखो आपको क्या करना है, x का मल्टीप्लाई इधर कर देना है, तो ये हो जाएगा x माइनस सात और फिर x प्लस फोर का मल्टीप्लाई इधर करना है, ये तिर्यक का गुणा होता है, मतलब इधर इधर, फिर इसके बाद इधर इधर, ठीक है। अब इसका इधर कर देंगे तो माइनस लगाएंगे चिन्ह तो x प्लस चार, फिर अपान में अब इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर, फिर इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो माइनस सात एक्स, फिर इसके बाद इसका इसमें करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस चार एक्स, फिर इसके बाद इसमें करेंगे तो सात चौके अट्ठाईस माइनस अट्ठाईस इक्वल आपका हो जाएगा ये ग्यारह बटे के तीस, ठीक है। आप इसी तरह से सॉल्व करिए, बिल्कुल ध्यान से देखते जाओ, आपको सब कुछ समझ में आएगा। इसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, इस कोष्टक को तोड़ देंगे, x माइनस सात और यहाँ पे माइनस है, ठीक है, माइनस लिख देंगे। जब भी कोष्टक के बाहर माइनस का सिंबल होता है तो अंदर का जो सिंबल होता है, चिन्ह होता है, वो बदल जाता है। अगर प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, ठीक है। x हो जाएगा और यहाँ पे प्लस है तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। अपान में हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा एक्स स्क्वायर और यहाँ पे माइनस सात एक्स और फोर एक्स है, ठीक है। दो विपरीत चिन्ह है, माइनस और प्लस, तो आपस में घट जाते हैं और चिन्ह उसी का लिखते हैं जो संख्या बड़ी है। तो यहाँ पे सात बड़ी है तो इसी का चिन्ह लिखेंगे और माइनस चार जाएगा तो इसमें से तीन बचेगा, ठीक है, तीन एक्स और यहाँ पे क्या है माइनस अट्ठाईस बराबर आपका क्या है ग्यारह बटे के तीस, ठीक है। तो यहाँ से फिर आपका क्या हो जाएगा, एक्स से एक्स कट जाएगा, एक्स से एक्स क्या हो जाएगा कट जाएगा और दो समान चिन्ह है, ठीक है, माइनस ये भी है माइनस ये है, तो जब दो समान चिन्ह होते हैं तो आपस में जुड़ जाते हैं और चिन्ह उसी का लिखते हैं जो चिन्ह होता है। यहाँ पे माइनस सात और माइनस चार को जोड़ देंगे तो माइनस ग्यारह आ जाएगा, यहाँ पे माइनस ग्यारह बट्टे के यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका x square minus three x minus अट्ठाईस इक्वल हो जाएगा आपका ग्यारह बट्टे के तीस, ठीक है। अब देखो ये ग्यारह जो है गुणा में है, इस पार जाएगा तो भाग में हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इस पार ले जाकर क्या करना है, यहाँ पे जब ये चला जाएगा तो माइनस एक बचेगा, माइनस एक अपान x square minus three x minus अट्ठाईस, ठीक है। ये इससे क्या हो जाएगा कट जाएगा। देखो हम थोड़ा आपको डिटेल्स बताते हैं, ग्यारह और यहाँ पे ग्यारह गुणित तीस, ठीक है, ये ग्यारह जो है यहाँ पर आ गया, तो ग्यारह से ग्यारह क्या हो गया कट गया, ठीक है। अब इसके बाद माइनस एक अपान x square minus three x minus twenty eight बराबर एक बटे के तीस, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये माइनस में एक है तो तीस का मल्टीप्लाई इसमें कर देंगे, ठीक है। ये हो जाएगा आपका माइनस तीस बराबर, इसका मल्टीप्लाई इधर करेंगे तो ये वही आ जाएगा x square minus three x minus twenty eight, ठीक है। अब देखो इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो चीजें है, ठीक है, ये अपने जगह पे ही है, x square minus three x minus twenty eight, ठीक है, ये बराबर की इधर है, ठीक है, बराबर की जब उधर जाएगी, आप इसको ऐसे सिंपली समझो तीस लिख दिए, ठीक है। अब हमको क्या करना है, ये बराबर की इधर इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस में, ये प्लस में है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा, ये सॉरी ये माइनस में है, ठीक है, ये किस में है, ये माइनस में है, इस पर आएगा तो प्लस में हो जाएगा, x square minus three x minus twenty eight और ये हो जाएगा, इधर आएगा तो प्लस तीस बराबर जीरो। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका x square minus three x, और देखो यहाँ पे जब दो विपरीत चिन्ह होते हैं तो आपस में घट जाते हैं और चिन्ह उसी का लिखते हैं जो संख्या बड़ी होती है। यहाँ पे तीस बड़ी है तो प्लस में लिखाएगा प्लस। अब देखो इसमें से ये अट्ठाईस है, ठीक है, और ये क्या है, तीस है, तो इसमें से चला जाएगा तो तीस में से अट्ठाईस जाएगा तो आपका क्या बचेगा, दो बचेगा। ये चीजें आ गया हमारा, ठीक है। अब हमें इसको कैसे सॉल्व करना है, इस यहाँ पे जो लास्ट वाला ये हमारा समीकरण आया है, ये क्या है, ये एक द्विघात समीकरण है, ठीक है। यहाँ पे घातों की संख्या दो है, ये क्या है, द्विघात समीकरण। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, द्विघात समीकरण से इसे हल कर देना है, ठीक है। यहाँ इस समीकरण को हम लिख लेते हैं x square minus three x plus two, यहाँ पे हमें लिख लेना है x square minus three x plus two बराबर जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसकी समीकरण किस सूत्र से कर देंगे, a x square plus b x plus c equal zero, ठीक है। तो यहाँ पे ए का वैल्यू जो निकल गया कुछ नहीं है तो ए बराबर वन लिख लेंगे, और बी की वैल्यू यहाँ पे क्या है, माइनस तीन है तो माइनस तीन लिख देंगे, और सी की वैल्यू क्या है, सी की वैल्यू दो है तो दो लिख देंगे, ठीक है। ये चीजें तो आप समझ पा रहे हो। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, विविधकर का सूत्र लगा देना मूलों के लिए। x बराबर जो विविधकर का सूत्र था वो माइनस आपका होता है b plus minus under root, ये देखो हम इसी में लिख दे रहे हैं b square minus four a c upon two a, ठीक है। आप चाहो तो पहले इसको निकाल कर यहाँ रख दो, लेकिन आप चाहो तो इसको सीधा का सीधा यहाँ पे रख सकते हो, ठीक है, आसानी के लिए अपने। इसके बाद यहाँ पे सिंपली आपको क्या करना है, x इक्वल माइनस बी है, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस बी का वैल्यू कितना है, माइनस तीन है, तो माइनस माइनस मिलकर क्या हो जाएगा, प्लस चार हो जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैं आपको बता दूं माइनस है और यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या है बी की, माइनस तीन, और यहाँ पे प्लस माइनस लगाना है, और बी का स्क्वायर, बी का स्क्वायर मतलब यहाँ पे एक दिया है तो इसका स्क्वायर करोगे तो उतना ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बी की वैल्यू कितना है, यहाँ पे ए की बी का स्क्वायर है तो यहाँ पे माइनस तीन है, ठीक है। ये चीजें गड़बड़ हो रहा है, माइनस तीन का स्क्वायर हो जाएगा माइनस फोर, फोर है, ए की वैल्यू एक है तो एक लिख देना है, और इसके बाद सी की वैल्यू कितना है, दो है तो आपको दो लिख देना है। अपान में क्या लिखना है, यानी बट्टे में टू है, ये है टू, और ए की वैल्यू क्या है एक, तो एक यहाँ पे लिख देना है। सिंपल हो गया, ठीक है। अब हमें यहाँ से क्या करना है, इसको x इक्वल और ये माइनस माइनस मिलकर हो जाएंगे प्लस, तो ये केवल हो जाएगा तीन, और यहाँ पे प्लस माइनस अंडर रूट को सॉल्व करेंगे तो ये तीन तरीके नौ हो जाएगा माइनस, और ये हो जाएगा चार दुना के आठ, चार आठ कम आठ, ये हो जाएगा आपका आठ, और बटा में दो है तो दो ही लिख देंगे, ठीक है, दो का मल्टीप्लाई वन में करेंगे। इसके बाद आपका x इक्वल आ जाएगा तीन प्लस माइनस अंडर रूट नौ में से आठ गया एक बटे के दो, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे x बराबर एक बार हम अंडर रूट वन की वैल्यू जो होती है वो क्या होती है, वन होती है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन, एक बार सबसे पहले प्लस लेंगे फिर माइनस लेंगे, ठीक है, तीन प्लस वन अपान टू, तो ये हो जाएगा आपका तीन और एक को जोड़ोगे तो चार, और यहाँ पे दो, तो ये हो जाएगा दो दूना के चार। एक्स की वैल्यू एक ठो क्या आ गई, यहाँ पे आपको एक्स की एक वैल्यू आ गई दो, यहाँ पे एक वैल्यू दो आ गई। अब यहाँ पे एक माइनस का सिंबल भी नीचे है तो माइनस वाले से भी हम हल करेंगे। तो यहाँ पे आपका x बराबर हो जाएगा तीन, माइनस वाला सिंबल लेंगे माइनस वन, वन है तो वन लिख देंगे यहाँ पे अपान टू, ठीक है। तो ये हो जाएगा तीन में से एक गया दो और दो बटे के दो, नीचे दो है बराबर एक आ गया। तो आपके जो मूल आ गए वो समीकरण का हल क्या आ गया, x बराबर एक ठो आ गया आपका दो और एक ठो आ गया वन, ठीक है। तो ये आपका सबसे फाइनली और परफेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी तरह से आपको board एग्जाम में सॉल्व करना बिल्कुल ईजी है, कुछ नहीं, केवल प्रोसेस को समझना है, ठीक है। बिल्कुल आसान था, आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं आई होगी। अगर आई होगी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना, मैं अगली बार और भी डिटेल्स आपको समझा दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है और काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निर्धारित कीजिए कि द्विघात समीकरण ये नौ एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स माइनस दो बराबर जीरो की वास्त की मूल वास्तविक है। यदि ऐसा है तो मूलों को द्विघात सूत्र द्वारा ज्ञात कीजिए, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट और 21 फरवरी को आपके board एग्जाम में ये देखने को मिलेगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो आपका दिया गया समीकरण जो है वो क्या है, आपको सबसे पहले उसको लिख लेना है, ठीक है। दिया गया समीकरण है नौ x square plus seven x minus two equal zero, ठीक है। अब देखो इसकी हम तुलना किससे कर देंगे, A x square plus B x plus C equal zero से, ठीक है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू में क्या मिल गई, ए बराबर नौ मिल गया, इसके बाद बी बराबर क्या मिल गया, सात मिल गया, इसके बाद सी बराबर क्या मिल गया, माइनस दो मिल गया। ये चीजें हमें मिल गई। अब देखो विविधकर का सूत्र हमें लगा देंगे, किसका, विविधकर का।
तो इसका सूत्र d बराबर होता है आपका b का स्क्वायर माइनस फोर ए सी, ठीक है। अब इसे सॉल्व कर लेंगे, d बराबर b का स्क्वायर, b का स्क्वायर मतलब सात का स्क्वायर हो जाएगा b की जगह पे सात का स्क्वायर माइनस फोर ए की वैल्यू क्या है नाइन, तो नाइन रख देंगे, गुणित सी की वैल्यू क्या है माइनस दो है तो माइनस दो रख देंगे, ठीक है। और यहाँ पे d बराबर आपका आ जाएगा सात सत्ते उनचास माइनस ये आपका हो जाएगा चार नवा छत्तीस, ठीक है, और छत्तीस दूना के आपका हो जाएगा बहत्तर, ठीक है, छत्तीस दूना के बहत्तर तो हो जाएगा माइनस बहत्तर, और d बराबर आपका क्या हो जाएगा माइनस माइनस मिलकर प्लस, तो ये उनचास प्लस बहत्तर, ठीक है, इससे जोड़ दोगे आप तो नौ दो ग्यारह और सात चार भी आपका ग्यारह एक बारह, यानी कि d की जो वैल्यू आ जाएगी वो क्या आ जाएगी वन ट्वेंटी वन, ठीक है। तो देखो यहाँ पे क्या है कि आपका जो b का स्क्वायर माइनस फोर ए सी की वैल्यू निकल कर आया वो बड़ा है किससे, जीरो से, ठीक है, ये एक सौ इक्कीस जीरो से बड़ा है, तो ये जब भी होगा तो इसका मूल क्या होगा, समान होगा, समान होगा। जब मूल समान होता है तो इसके लिए सूत्र लिखते हैं x इक्वल ये minus b plus minus under root b का स्क्वायर माइनस फोर ए सी, ठीक है, इसकी जगह पे आप डी भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये हो गया। इसके बाद टू ए है इसके अपान में, तो x बराबर आपका आ जाएगा जो वैल्यू है माइनस बी की वैल्यू, ये b की वैल्यू क्या निकाला था हमने यहाँ पे ऊपर सेवन, ठीक है, क्या है सेवन, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका minus seven plus minus under root b का स्क्वायर माइनस फोर ए सी की वैल्यू हम कितना निकाले हैं, b का स्क्वायर माइनस फोर ए सी की वैल्यू जो है वन ट्वेंटी वन आया है, ठीक है। तो यहाँ पे एक सौ इक्कीस लिख देंगे, अपान में टू, टू है तो टू लिख देंगे, और ए की जो वैल्यू है वो नौ है, ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे नौ। अब हमें इसे सॉल्व करना है, ये हो जाएगा आपका माइनस सात और प्लस माइनस एक सौ इक्कीस का जब अंडर रूट आप करोगे एक सौ इक्कीस का, तो ये आ जाएगा इलेवन, ठीक है, इलेवन का ही अंडर रूट होता है, वन ट्वेंटी वन का अंडर रूट इलेवन होता है, आप इसका कर लोगे तो आ जाएगा इलेवन, ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, इसका लिख देंगे ग्यारह और बट्टे में लिख देंगे नौ दूना के अट्ठारह। तो यहाँ से जो x की वैल्यू आपकी आ जाएगी, तो सबसे पहले प्लस में लेंगे तो आपको ग्यारह में से सात जाएगा तो चार बचेगा, ठीक है, यहाँ से लिख देना है चार, ठीक है, ये माइनस में लिखेंगे और सॉरी प्लस में लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि ग्यारह का सिंबल क्या है, ग्यारह संख्या बड़ी है, ठीक है, तो इसका चिन्ह क्या है प्लस है, तो प्लस लिखेंगे, बटे के अट्ठारह।
तो ये हो जाएगा आपका दो दूना के चार और ये हो जाएगा दो नवा अट्ठारह, यानी x बराबर आपका हो जाएगा दो बट्टे के नौ। और एक बार इसी वैल्यू को x बराबर किसमें रख देंगे, माइनस में, तो यह गया आपका माइनस सात और इसको हो गया माइनस ग्यारह और बट्टे के अट्ठारह, ठीक है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा x बराबर सात और ग्यारह को ऐड करेंगे तो माइनस अट्ठारह आ जाएगा और ये अट्ठारह ये है, कट कर आ जाएगा माइनस वन, यानी कि x की जो मूल आ गए आपका एक ठो दो बट्टे के नौ आ गया और एक ठो क्या आ गया माइनस वन, यही आपका फाइनली जो होगा और लास्ट में क्या आ जाएगा आंसर, ठीक है। तो इसी तरह से आपको board एग्जाम में सॉल्व करना बिल्कुल इजी है भाई, आप देख लो आपको समझ में आ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। इसके बाद जो नेक्स्ट important question और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर ये क्वेश्चन आपके board एग्जाम में नहीं आता तो मैं अपना नाम बदल दूंगा, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन हंड्रेड वन परसेंट आता है, केवल संख्या चेंज रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे इसको समझ लो आप, इस तरह का क्वेश्चन आएगा तो सॉल्व कर लेना, ठीक है। दो क्रमागत धन सम संख्याओं के वर्गों का योग दो सौ चौवालीस से संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। हम मान लेते हैं, यहाँ पे लिखना है माना जो दो क्रमागत धन संख्या है वो क्या है, माना दो क्रमागत धन संख्या क्या है आपका, एक ठो मान लेंगे टू एक्स और एक ठो क्या है टू एक्स प्लस टू, ठीक है। ये धन सम संख्या होती है टू एक्स और टू एक्स प्लस टू। आप बोल रहा है कि जो दो संख्या है ना, दो क्रमागत धन सम संख्या के वर्गों का योग, ठीक है, इनका हमें क्या करना पड़ेगा, वर्ग, वर्गों का योग कितना है दो सौ चौवालीस है, ठीक है। तो इनके वर्ग का योग का मतलब होता है आपको टू एक्स, ठीक है, प्लस ये क्या है टू एक्स प्लस टू, एक संख्या ये है एक संख्या ये है। बोल रहा है क्या, दो क्रमागत धन सम संख्या के वर्गों का योग, इनका वर्ग कर देंगे और इनका जो योग है, वर्गों का योग कितना दिया है दो सौ चौवालीस, तो इसको क्या लिख देंगे दो सौ चौवालीस, ठीक है। बिल्कुल सेम, बिल्कुल आसान, इसी तरह से आपको समझने की जरूरत है केवल। यहाँ पे वर्गों का योग दो सौ चौवालीस दिया है, तो इसके बाद इसका आप स्क्वायर हटाएंगे तो ये हो जाएगा दो दूना के चार और एक्स का स्क्वायर, ठीक है, दो दूना के चार और एक्स का स्क्वायर प्लस, अब देखो यहाँ पे ये जो चीज है ना ए प्लस बी के सूत्र के हिसाब से है। जैसे आप जानते हो कि ए प्लस बी का जो फार्मूला होता है वो होता है ए का स्क्वायर प्लस बी का square plus two A B होता है ये, ठीक है। तो आपको इसी सूत्र पे इसको क्या कर देना, तोड़ देना है। ये हो जाएगा आपका टू एक्स का स्क्वायर, आप ऐसे लिखो ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर की जगह पे दो है तो दो का square plus two A B, ठीक है। टू तो टू तो फार्मूला का है, ए का क्या है आपकी जगह, ए की जगह पे ये ए आप समझ लो और ये बी समझ लो, ठीक है। ए की जगह पे क्या है टू एक्स और बी की जगह पे क्या है इंटू टू, ये हो गया। अब देखो इसके बाद आपको क्या करना है, ये हो गया आपका फोर एक्स स्क्वायर प्लस अब ये हो गया, अभी ये भी फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, इसका वर्ग करोगे दो दुना के चार और एक्स का स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा आपका दो दुना के चार। अब यहाँ पे प्लस आपका होगा दो दुना के चार दुना के आठ एक्स, ठीक है। आप इसका मल्टीप्लाई करोगे तो दो दुना के चार, चार दुना के आठ और एक्स है तो एक्स को लिखेंगे। ये हो गया। अब इसके वर्गों का योग कितना दिया, दो सौ चौवालीस, यहाँ पर भी लिखा है, ठीक है। ये, ये थोड़ा सा जगह के अभाव में लिख दिए हम, यहाँ पे दो सौ चौवालीस हो गया। अब हमें क्या करना, ये, ये चीजें सेम है तो जोड़ देना है। चार चार क्या हो जाएंगी, आठ एक्स का स्क्वायर और इसके बाद प्लस आठ एक्स, ठीक है, इसको थोड़ा सा सीरियल से लिख देंगे, प्लस आठ एक्स, इसके बाद प्लस चार है तो प्लस चार हम इस तरह से लिख दिए, फिर बराबर क्या है दो सौ चौवालीस, ठीक है। तब हमें क्या करना है, यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, ये हो जाएगा आपका आठ एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स प्लस चार, अब ये प्लस में इस पर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, माइनस दो सौ चौवालीस बराबर जीरो, ठीक है। अब इसको देखो कैसे सॉल्व करना, ये हो जाएगा आपका आठ एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स, अब यहाँ पे दो सौ चौवालीस में से जब चार जाएगा और चिन्ह संख्या कौन सी बड़ी है दो सौ चौवालीस, इसका चिन्ह क्या माइनस, ये लिख देंगे दो सौ चालीस बराबर शून्य, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसमें से आठ, इसमें से सभी में से क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे। इस तरह से हमने कॉमन लिया तो यहाँ पे कॉमन का मतलब होता है इसके नीचे भाग देना, ठीक है। आठ से आठ चला जाएगा, यहाँ पे क्या बचेगा एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका यहाँ पे एक्स स्क्वायर और यहाँ पे आठ से आठ जाएगा तो केवल बचेगा एक्स और माइनस आठ का भाग जब आप दो सौ चालीस में दोगे तो आठ का आठ सोलह, आठ थ्री के चौबीस, तीन बार में ये चौबीस कट जाएगा, एक जीरो तो यहाँ पे लगा देना है बराबर जीरो, ठीक है। अब इस आठ गुणा में इस पर जाएगा तो भाग में हो जाएगा और इसमें जब आप भाग दोगे तो ये भी क्या आ जाएगा जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा x square plus x minus तीस बराबर हो जाएगा जीरो, ठीक है। इतना देखो हमने जब सॉल्व कर लिया एक्स स्क्वायर ये प्लस एक्स, अब इसका हम क्या कर देंगे, गुणनखंड कर देंगे, ठीक है। गुणनखंड कैसे करना है, ये जो संख्या है, ठीक है, तीस का आपको ऐसा गुणा करना है कि जोड़ने या घटाने पर मध्य पद के बराबर आना चाहिए। तो यहाँ पे छह गुणित हम पांच कर देंगे तो ये हो जाएगा छह पंचे के तीस, और यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे छह प्लस सॉरी छह माइनस पांच बराबर आपका क्या आ जाएगा एक, यहाँ पे कुछ नहीं तो एक माना जाता है, ठीक है, ये चीजें तो आप जानते हो। और इसके बाद हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस, ठीक है, प्लस में क्या है छह है तो छह का मल्टीप्लाई एक्स के साथ हो जाएगा छह एक्स माइनस पांच का भी मल्टीप्लाई हो जाएगा पांच एक्स माइनस तीन, ठीक है। इस चीज को तो आप समझ रहे हो कि इसका छह माइनस छह में एक्स का दोनों में मल्टीप्लाई हुआ है यहाँ पे, ठीक है। अब क्या करेंगे, हम इसमें से एक्स कॉमन ले लेंगे, एक्स कॉमन लेंगे तो यहाँ पे बचेगा एक्स प्लस सिक्स, ठीक है। और यहाँ से क्या कॉमन लेंगे, माइनस पांच कॉमन लेंगे, तो यहाँ पे क्या बचेगा एक्स और माइनस माइनस और माइनस मिलकर क्या हो जाएगा प्लस, और ये हो जाएगा पाँच छः के तीस, ठीक है, छः बार में कट जाएगा बराबर जीरो। अब यहाँ से x प्लस छः इसमें भी, x प्लस छः इसमें भी हम क्या कर लेंगे, इसको कॉमन ले लेंगे। x प्लस छः कॉमन जब हम लेंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा आपका x बचेगा और यहाँ पे क्या बचेगा माइनस पाँच बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको संख्या निकालनी तो x बराबर आपका क्या निकल जाएगा, यहाँ पे, यहाँ से देखो, ठीक है, ये एक एक कोष्टक को हम सबसे पहले सॉल्व करेंगे। X प्लस छः बराबर जीरो और यहाँ से आपका आ जाएगा x बराबर छः प्लस में इस पर जाएगा तो माइनस में, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रखा है जो संख्याएं है ना वो धन है और सम संख्या है, ये जो चीजें हैं ये हमारा क्या हो जाएगी, अमान्य हो जाएगी, ठीक है, हम इसे नहीं लेंगे। और इसके बाद हम इसको देख लेते हैं, तो ये है आपका क्या है, x माइनस पाँच बराबर जीरो और x बराबर जो आपका आ जाएगा माइनस पाँच इधर जाएगा तो प्लस पाँच हो जाएगा, ठीक है। X बराबर हमारा जो संख्या आई है वो क्या आई है, पाँच। तो अब इस संख्या का जो हम धन सम संख्या माने थे यहाँ पे टू एक्स और टू एक्स प्लस टू, ठीक है, इसका हम क्या कर देंगे, इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। पहली संख्या हमने क्या माना था टू एक्स, तो एक्स की वैल्यू कितना हम निकालिए पाँच, तो दो गुणित पाँच बराबर आपका क्या आ जाएगा दस, ये पहली सम संख्या है। अब इसके बाद एक तो क्या माने थे यहाँ पे, एक माने टू एक्स प्लस टू, ये चीजें हो जाएंगी टू एक्स प्लस टू बराबर आपका हो जाएगा, यहाँ पे इसकी वैल्यू रख देना, एक्स की वैल्यू कितना है पाँच और प्लस टू, ठीक है। अब यहाँ पे पाँच दूना की दस और दस दो क्या हो जाएंगे बारह, एक संख्या पहली संख्या दस और दूसरी संख्या बारह। इस चीज को आप बिल्कुल रट लो, घोल कर पी जाओ, क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आपके हंड्रेड वन परसेंट यही क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन आपके मैंने एक ऐसा और बता, ये किसको भी बता रहा हूँ क्योंकि इसमें अंतर है और यहाँ पे दो चीजें दिया है, ठीक है। इसको आप समझ लो, हंड्रेड वन परसेंट छाप कर आ जाना। दे रखा है कि दो संख्याओं का अंतर दो है तथा उनके वर्गों का योग चौंतीस है, संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो संख्या जब ज्ञात करने के लिए बोल रहा है तो हम मान लेंगे, माना जो संख्या दोनों है, एक संख्या x है और दूसरी संख्या y है, ठीक है, y है, माना एक संख्या x और दूसरी संख्या y है, और यहाँ पे x is greater than y, यानी कि x जो है y से बड़ी है। ये चीज आपको मान कर चलना है। अब देखो इसके बाद दे रखा है कि दो संख्याओं का अंतर दो है, ठीक है, तो दोनों संख्याओं का अंतर यहाँ पे लिख देंगे कि दोनों संख्याओं का जब अंतर पूछ रहा है तो वो क्या दे रहा है, दो, अंतर दो है, ठीक है। ये प्रश्नानुसार प्रश्न बोल रहा है, तो दोनों संख्याओं का अंतर यानी x और y का अंतर हम करेंगे, अंतर मतलब घटाना होता है, ठीक है, x माइनस वाई बराबर दो, जिसको मान लेंगे समीकरण नंबर एक। अब यहां से y की वैल्यू आप फाइंड कर लो, ठीक है, y की वैल्यू फाइंड करोगे तो ये चीजें जो है आगे आपको काम देंगे। तो यहां से आप क्या करोगे, x, x अपने जगह पे और ये चीजें जो है प्लस दो इस पर आएगी तो माइनस दो हो जाएगा, और y को उस पार भेज देंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा y, ठीक है।
ये चीजें आपका हो गया, ठीक है। आप चाहो तो इसको समीकरण नंबर एक मान लो, ठीक है, इसको मत मानो, इसको मान लो। मानने के बाद फिर दे रखा है दो संख्या का अंतर दो तथा उनके वर्गों का योग जो है वो चौंतीस है। संख्याओं के वर्गों का योग जो है चौंतीस है, यानी यहाँ पे फिर आपको लिखना है, दिया है संख्याओं के वर्गों का योग का योग कितना है, चौंतीस है। तो संख्या हमने क्या माना है, एक्स और वाई माना है, तो यहाँ पे हमें लिख देना है एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, वर्ग का मतलब स्क्वायर होता है, ठीक है। कितना दिया है, संख्याओं का वर्ग चौंतीस है, तो यहाँ पे हमने लिख दिया। और यहाँ से हम क्या करेंगे, y की वैल्यू रख देंगे। समीकरण नंबर एक से y की वैल्यू हम क्या निकाले हैं, x माइनस दो रख निकाले, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि समीकरण एक से y का मान, y का मान, ये समीकरण नंबर दो मान लो, y का मान समीकरण दो में रखने पर, ठीक है। तो यहां से y का मान इसमें रख देंगे तो ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर है प्लस y की वैल्यू क्या निकाले हम यहाँ पे, x माइनस टू, तो यहाँ पे हम रख देंगे x माइनस, यहाँ पे x माइनस टू है तो टू रख देंगे, का होल स्क्वायर है, ये स्क्वायर है तो स्क्वायर बराबर थर्टी फोर, ठीक है। अब इसे हमें सॉल्व करना है, कैसे सॉल्व करना है, यहाँ पे हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस, अब यहाँ पे इसको जब तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा ए माइनस बी की होल स्क्वायर से तोड़ेंगे, किससे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है ए का स्क्वायर, ठीक है, ए का स्क्वायर और प्लस बी का square minus two A B, ठीक है। ये सूत्र होता है इसका ए माइनस बी का होल स्क्वायर का। तो यहाँ पे हम लिख देंगे एक्स का स्क्वायर, ठीक है, ए मान लो इसको बी मान लो, ठीक है, यही चीज है, एक्स का स्क्वायर फिर प्लस प्लस बी का स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर, फिर क्या है माइनस माइनस टू ए की वैल्यू क्या है एक्स, एक्स रख देंगे, इंटू बी की वैल्यू क्या है गुणित बी की वैल्यू दो है, ठीक है, तो यहाँ पे दो रख देना है। बस आपको इसी तरह से सॉल्व करना है और बराबर चौंतीस आपको लिखना है, ठीक है। ये हमने चौंतीस लिख दिया। ये जगह आपका x square plus x square plus दो दूना के चार माइनस दो दूना के चार, चार एक्स हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे चार एक्स और यहाँ पे इक्वल थर्टी फोर, ये हो गया। अब देखो इसके बाद आपको क्या करना है, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर जुड़ जाएंगे तो ये हो जाएगा आपका टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। क्या आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर प्लस, अब यहाँ पे चार है, इसको इसको इधर लाओ, ठीक है, इस पर माइनस चार एक्स और इस प्लस चार को इधर रख देंगे बराबर थर्टी फोर।
अब इसके बाद आपको क्या सॉल्व करना है, two x square minus four x plus चार, और इसको इस पर लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा, प्लस में तो थर्टी फोर इक्वल जीरो, ठीक है। अब इसके बाद आपका हो जाएगा ये two x square minus four x, और यहाँ पे दो संख्या विपरीत है तो घट जाएंगी, और चिन्ह किसका लिखाएगा, संख्या जो बड़ी है, माइनस। अब इसमें से चौंतीस में से चार जाएगा तो तीस बचेगा, सिंपली है। अब हम क्या करेंगे, इस दोनों सभी में से दो कॉमन ले लेंगे, ठीक है। दो कॉमन ले लिया तो यहाँ पे बच गया आपका एक्स स्क्वायर माइनस, यहाँ पे बच गया टू एक्स, यहाँ पे बच गया माइनस पंद्रह बराबर जीरो। अब इस जीरो इस दो को क्या कर देंगे, इस यहाँ पे लिख देंगे तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। तो इसके बाद हमको क्या लिखना है, x square minus two x minus पंद्रह बराबर जीरो, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमें क्या, तो गाइस यहाँ पे लास्ट में क्या आया, x square minus two x minus पंद्रह, ठीक है। अब इसका हमें क्या करना है, गुणनखंड, ठीक है। यहाँ पे मैं इसको लिख लेता हूँ x square minus two x और क्या है आपका माइनस पंद्रह बराबर जीरो जीरो, ठीक है। अब देखो इसका हम कैसे गुणनखंड करते हैं, इसको हम लास्ट वाले जो पद है इसका ऐसा गुणा करना है कि जोड़ने या घटाने पर मध्य पद के बराबर आना चाहिए। तो पांच गुणित तीन बराबर क्या आ जाएगा आपका पंद्रह, और यहाँ पे हो जाएगा, इसको देखो कैसे सॉल्व करना है। यहाँ पे आपको क्या लाना है, मध्य पद माइनस दो लाना है, ठीक है। इसके लिए आपको क्या करना है, माइनस पाँच और प्लस तीन को जोड़ोगे तो हो जाएगा माइनस दो आ जाएगा, ठीक है। ये चीजें आ गई, आप इजीली समझ गए। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर माइनस, इसको आप रख दो सबसे पहले, ठीक है, ये पाँच और इसके साथ एक्स है तो एक्स जुड़ जाएगा, प्लस तीन एक्स माइनस ये वाला पंद्रह बराबर जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखो क्या करना है, एक्स इसमें से हम कॉमन ले सकते हैं, कॉमन लिया तो एक्स माइनस पाँच बचा और प्लस तीन इसमें से कॉमन लेंगे तो तीन कॉमन लिया तो एक्स माइनस तीन पाँचे पंद्रह, ठीक है, ये पांच बार में कटेगा। तो इसमें से एक्स माइनस पाँच इसमें भी इसमें भी दोनों से क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे। यहाँ पे हमने कॉमन लिया, यहाँ पे क्या बचा, एक्स बचा और यहाँ पे क्या बचा, प्लस तीन बचा, ठीक है, ये हो गया। अब देखो यहाँ से हमें क्या फाइंड करना है, अब यहाँ से x बराबर हम निकालेंगे x माइनस, ये सबके बराबर जीरो है, ठीक है, x माइनस पाँच बराबर जीरो और x बराबर जो निकल कर आ जाएगा आपका पाँच, ठीक है। और इसके बराबर हम सॉल्व करेंगे तो x प्लस तीन बराबर जीरो और x बराबर आपका क्या हो जाएगा माइनस तीन, जो कि ये क्या है अमान्य, ठीक है, माइनस वाले को नहीं लेते हैं, ये हो जाएगा आपका अमान्य और ये आ जाएगा आपका x बराबर पाँच, ठीक है। x बराबर जो पाँच आया है हम इसको क्या करेंगे, समीकरण नंबर एक में रख देंगे, समीकरण एक में रखने पर, ठीक है। तो यहां से हमारा y की वैल्यू निकल जाएगी। अब देखो समीकरण एक कहाँ है हमारा, ये है समीकरण एक, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, x की वैल्यू को क्या कर देंगे, रख देंगे। तो ये है आपका समीकरण नंबर एक, क्या है, x माइनस टू बराबर, सॉरी x माइनस टू बराबर y है, ठीक है, समीकरण नंबर एक है ये। अब यहाँ पे हम x की वैल्यू को क्या कर देंगे, पुट कर देंगे, तो ये हो जाएगा आपका पांच माइनस दो बराबर y। तो y बराबर आपका निकल कर आ जाएगा पांच में से दो गया तीन, ठीक है। तो x की वैल्यू आपका क्या निकल कर आई, x की वैल्यू फाइव, फाइव निकाले आप, यहाँ पे फाइव रख देना, और y की वैल्यू क्या निकाले, तीन। तो यहाँ पे ये जो दो संख्याएं थी वो क्या थी, पांच और तीन थी। बिल्कुल ईजी, कुछ भी करना पड़ा नहीं करना पड़ा, बिल्कुल आसान क्वेश्चन था, केवल आपको इस तरह से गुणनखंड करना है और ये चीजें करनी है, ठीक है। इसके बाद आपको ये चीज अगर आप जानते हो, ये चीजें, ठीक है, यही सवाल का सबसे मेन भाषा होता है, आप इजिली इसको सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस और काफी इंपॉर्टेंट है त्रिभुज वाले चैप्टर, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ऐसा क्वेश्चन आपके board एग्जाम में आता है, ठीक है। अब इसको आप तैयार कर लो, अच्छे तरीके से समझ लो, बिल्कुल ईजी, आप 21 फरवरी को जाकर छाप देना। दे रखा है कि दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप, ठीक है, क्या है, त्रिभुजों के परिमाप क्रमशः 40 सेमी और 60 सेमी है, क्षेत्रफलों में अनुपात ज्ञात कीजिए, ठीक। काफी इजी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मजा भी आने वाला है आपको, ठीक है। तो इसमें हम मान लेते हैं कि जो त्रिभुज की भुजाएं हैं, माना त्रिभुज की भुजाएं जो है ए और ए वन और ए टू है, ठीक है, ए वन और ए टू है, ठीक है। और तब इसके लिए हम क्या कहेंगे, क्या सूत्र लगाएंगे, दो समरूप त्रिभुज है, सबसे पहले लगाएंगे कि पहले, पहले त्रिभुज का परिमाप का परिमाप बटे में दूसरे त्रिभुज का परिमाप, ठीक है। अब देखो पहले त्रिभुज का परिमाप क्या माने हैं, ए वन है और दूसरे का क्या है, ए टू है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या लिखना, पहले त्रिभुज का परिमाप ए वन की वैल्यू क्या दिया है, देखो दो समरूप त्रिभुजों के परिमाप क्रमशः 40 सेमी, ए वन की वैल्यू क्या है 40 सेमी और तथा 60 सेमी, इसकी वैल्यू 60 सेमी है, जीरो से जीरो काट दो, दो दूना के चार और ये दो तीन के छह, यानी कि आपका ए वन और ए टू की जो वैल्यू आ गया वो आ गया आपका दो बटे के तीन, क्या आ गया दो बटे के तीन, ठीक है। बिल्कुल सिंपल है, आप यहाँ से चार नंबर पक्का कर कर जाओगे। इसके बाद अब आपको क्या लिखना है, अब लिखना है, अब पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल बटे दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमें लिखना है पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल का क्षेत्रफल बटे के दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल, यहाँ पे इस तरह से त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है। क्षेत्रफल निकालने के लिए ए वन का हम क्या कर देंगे, इसकी परिमाप क्या है, ए त्रिभुज की जो भुजाएं हैं वो क्या है, ए वन और ए टू का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। दोनों का क्या करेंगे, क्षेत्रफल निकाल रहे हैं तो क्षेत्रफल निकालने के लिए स्क्वायर कर देते हैं। अब देखो स्क्वायर ए की ए वन की वैल्यू क्या है दो और ए और इसकी क्या आई है थ्री, तो इन दोनों का हम दो ए वन ए टू का क्या आया है दो बटे की थ्री वैल्यू आया है। अब इन दोनों का हम क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। जब स्क्वायर कर देंगे तो ये हो जाएगा दो दूना के चार और ये हो जाएगा आपका तीन तरीके नौ, ठीक है। तो क्षेत्रफलों में पूछ रखा है अनुपात ज्ञात कीजिए, तो चार चार बटे नौ का अनुपात आया है, तो आपको इसे लिखना चार संबंधे नौ का अनुपात होगा, ठीक है। ये वाला अनुपात होगा, तो ये आपका इतना ही करो आप चार नंबर मिल जाएंगे। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपके board एग्जाम में हंड्रेड वन परसेंट आते हैं, ठीक है। आप इसको सीख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिंदु ए के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जहां ए बी वृत्त का व्यास है, ठीक है, ए बी वृत्त का व्यास है और जिसका केंद्र दो कामा माइनस तीन है तथा बी के निर्देशांक एक कामा चार है, ठीक है। तो हमें देखो इसको क्या बनाना, एक सबसे पहले हमें क्या बना लेना है, एक इस तरह से आपको क्या बनाना है, वृत्त बनाना है, ठीक है। वृत्त बनाने के लिए ये उसका मान लेते हैं क्या है, व्यास है, और ये इसका क्या है, केंद्र है, ठीक है, व्यास केंद्र। और यहाँ पे मान लेते हैं ये क्या है, बिंदु बी है, और ये क्या है, बिंदु ए है, और इसका जो केंद्र है ये बिंदु सी है, ठीक है। इतना हमने मान लिया। और यहाँ पे दे रखा है कि जिसका केंद्र, केंद्र दो कामा थ्री है, यहाँ पे लिख देंगे केंद्र की value two comma minus three है, ठीक है। और यहाँ पे बी की निर्देशांक कितना दे रखा है, एक कामा चार, एक कामा चार, और किसका निर्देशांक पूछा है, ए के निर्देशांक की ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे ए का निर्देशांक जो होगा एक्स होगा और कामा वाई होगा, ठीक है। एक्स वन और वाई वन हो जाएगा, और इसको हम किससे लिखते हैं, एक्स और वाई से लिखते हैं, और इसको लिखते हैं एक्स टू और वाई टू बी टू को, ठीक है। तो ये चीजें इसका फार्मूला लगेगा। फार्मूला क्या है, हम लिख देंगे कि यहाँ पे माना, माना जो ये निर्देशांक ये है, ठीक है, माना निर्देशांक ए के जो एक निर्देशांक है वो एक्स वन वाई वन है। माना ए, माना वृत्त के ए बिंदु के निर्देशांक, निर्देशांक एक्स वन वाई वन है, ठीक है। तो ये हो गया। अब देखो इसका मध्य बिंदु के निर्देशांक तब निकालने के लिए क्या लगाएंगे, तब मध्य बिंदु के निर्देशांक मध्य बिंदु के निर्देशांक के लिए सी के लिए हम क्या फार्मूला लगाते हैं, x equal x one plus x two upon two, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सिंपल हो गया आपका, x की वैल्यू यहाँ पे क्या है, दो है, ठीक है, x की वैल्यू दो है तो दो रख देंगे, एक्स वन की वैल्यू क्या है, एक्स वन ही है, तो यहाँ पे लग, लग, लिख देंगे x one plus x two की वैल्यू क्या है, एक है तो एक लिख देंगे, बट्टे में टू है तो टू लिख देंगे, ठीक है, सिंपल है बिल्कुल। तो यहाँ पे आपका हो जाएगा दो equal x one plus one upon two, ठीक है, टू का मल्टीप्लाई इधर हो जाएगा तो ये हो जाएगा चार बराबर एक्स वन प्लस वन, ठीक है, ये चीजें हैं। अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स वन की वैल्यू निकलेगा, एक्स वन अपने जगह पे है और ये क्या है प्लस में इस पर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका चार माइनस वन, एक्स वन की जो वैल्यू निकल कर आ जाएगी आपकी क्या निकल कर आ जाएगी, तीन निकल कर आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स वन की वैल्यू हमको क्या निकल कर आ गया, थ्री निकल कर आ गया। अब इसके बाद हमें क्या निकालना है, अब इस बिंदु के निर्देशांक निकालना है, अब y के लिए निकालना है, तो y वाला जो सूत्र होगा y के लिए y, अब x का वैल्यू निकालिए, अब हमें क्या निकालना है, इस y का वैल्यू निकालना है, तो y इक्वल हो जाएगा आपका यहाँ पे, ठीक है, y one की वैल्यू निकालना है, y equal y one plus y two upon two. तो यहाँ पे y की वैल्यू क्या है, y की वैल्यू क्या है, माइनस तीन, ठीक है, यहाँ पे तो रख देंगे माइनस तीन बराबर वाई वन की वैल्यू क्या है, कुछ नहीं दिया है तो वाई वन ही लिख देंगे, प्लस वाई टू की वैल्यू क्या है, चार है तो चार यहाँ पे लिख देंगे, बटे के टू है तो टू लिख देंगे सिंपली। अब दो का मल्टीप्लाई इधर करेंगे तो माइनस छः हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस छः और ये क्या हो जाएगा आपका वाई वन प्लस चार। अब इसे सॉल्व करेंगे, वाई वन अपनी जगह पे है और इस ये प्लस में इस पर जाएगा तो माइनस में जाएगा, माइनस छः माइनस चार, वाई वन की वैल्यू आपका आ जाएगा, इसको टोटल जोड़ दोगे तो माइनस दस, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये इसके निर्देशांक थे ए के, ए के निर्देशांक एक्स वन और वाई वन की जो वैल्यू आ गई, एक्स वन की वैल्यू हमने कितना निकाल लिया, तीन, तीन कामा वाई वन की वैल्यू माइनस दस, ठीक है। ए की यही क्या है, निर्देशांक है, ठीक है, यही आपका क्या आ जाएगा फाइनली आंसर हो जाएगा। इसी तरह से आपको सिंपल सॉल्व करना और ये hundred one percent board exam में आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऐसा आप कोई भी पेपर उठाकर देख लो, चाहे जो भी पेपर होगा, ऐसा नहीं है कि ये प्रश्न किसी साल ना आया, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये हर साल आता है। दे रखा है कि सिद्ध कीजिए कि बिंदु ए सिक्स का कामा नाइन और बी का जीरो कामा वन, सी का माइनस सिक्स कामा सेवन है, ये एक दूसरे की क्या है, संरेख है, ये सिद्ध करना है आपको, ठीक है। संरेख का मतलब जीरो आ जाना चाहिए। सिद्ध कीजिए कि बिंदु ए छह कामा नौ, बी जीरो कामा वन और सी माइनस छह कामा माइनस सात संरेख है, ठीक है। अब देखो संरेख करने के लिए सबसे पहले हम बिंदु क्या क्या दिया उसको लिख लेंगे। बिंदु ए दिया है सिक्स कामा नौ और बिंदु आपका बी दिया है जीरो कामा वन, और आपका बिंदु सी दिया है माइनस छः कामा माइनस सात, ठीक है। तो देखो ये जो वैल्यू हो जाएगी ना, ये आपकी एक्स वन हो जाएगी और ये हो जाएगी वाई वन, ये हो जाएगी आपकी एक्स टू और ये हो जाएगी आपकी वाई टू, ये हो जाएगी आपकी एक्स थ्री और ये हो जाएगी वाई थ्री, ठीक है। तो ये चीजें आपका ये वैल्यू हो गया। अब इसी के वैल्यू पर इसका अगर ये सवाल इतना इंपॉर्टेंट है, इसके फार्मूले लिखने के आपको दो नंबर मिलते हैं, ठीक है, क्योंकि फार्मूला थोड़ा इस टाइप का इसका हाफ बड़े वाले कोष्टक में, ठीक है। आपको ये ध्यान देना, इसको समझा दूंगा बिल्कुल आपको इजी याद हो जाएगा। एक्स वन, ठीक है, जहां भी एक्स वन लिखेंगे ब्रैकेट में एक्स वन नहीं आता है, ये फार्मूला इसी तरह Y two minus Y three, ठीक है। इसके बाद आपको प्लस लगाना है, एक्स वन के बाद एक्स टू लिखना है। अब एक्स टू के बाद आपको इसमें रहेगा Y three minus Y one, फिर एक्स थ्री का फार्मूला यहाँ पे लिखाएगा। इसमें देखो जो होगा आपका Y one minus Y two, ठीक है। यहाँ पे ये फार्मूला समझना बिल्कुल आसान है। सबसे पहले तो यहाँ पे X one X two X three होता है, ठीक है, और जहां पे एक्स वन हो जाएगा इसमें एक्स वन नहीं लिखा जाएगा, ठीक है, वाई वन कहीं नहीं लिखा। जैसे यहाँ पे एक्स वन दो, फिर तीन, फिर एक, ठीक है, दो तीन एक, इस तरह से आपको करना है। पहले बढ़ाना है, फिर एक घटा देना है, फिर यहाँ पे तीन एक दो, तीन एक दो, इसी तरह से फार्मूले को आपको तैयार रखना है। काफी इंपॉर्टेंट फार्मूला है और इस पर आप वैल्यू को रख देना है, ठीक है। यहाँ पे half in bracket X one की वैल्यू क्या है, छः है, एक्स वन की वैल्यू छः, तो यहाँ पे छः रखेंगे। इन ब्रैकेट वाई टू की वैल्यू क्या है, यहाँ पे वाई टू की वैल्यू एक है तो एक लिख देंगे। इसके बाद माइनस वाई थ्री की वैल्यू क्या है, माइनस सात है, तो इसको इस तरह से लिख देंगे माइनस सात, और यहाँ पे मझिला कोष्टक आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है, इस तरह से ये चीजें हो गई। फिर इसके बाद प्लस लिखना है, यहाँ पे प्लस लिख दिया। एक्स टू की वैल्यू कितना है, जीरो है, तो जीरो लिख दिया। वाई थ्री की वैल्यू क्या है, वाई थ्री की माइनस सात है, और माइनस वाई वन की वैल्यू क्या है, माइनस नौ, ये नौ है, ठीक है, तो माइनस नौ इस तरह से आपने लिख दिया। प्लस एक्स थ्री की वैल्यू क्या है, एक्स थ्री की वैल्यू माइनस छः, तो यहाँ पे लिखना है माइनस छः, और यहाँ पे क्या लिखना है आपको, वाई वन की वैल्यू, वाई वन की वैल्यू नौ है तो यहाँ पे नौ लिख देना है, माइनस वाई टू की वैल्यू एक है, एक लिख देना है, ठीक है। इस तरह से आपको सॉल्व करना है। अब इसे सिंपली सॉल्व करना, ठीक है। ये हो गया एक बटे के दो। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका छः और ये माइनस और माइनस मिलकर हो जाएगा प्लस, ठीक है, एक प्लस सात, फिर प्लस ये जीरो, तो जीरो का मल्टीप्लाई जीरो में होता है तो जीरो ही हो जाता है। आप इसे लिखो चाहे मत लिखो, ठीक है, ये पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा, इसे हम नहीं लिखते हैं। अब यहाँ पे क्या है, ये माइनस छः में था, ये छः जो था ये एक्स थ्री की वैल्यू है, एक्स थ्री की वैल्यू माइनस छः है, तो प्लस और माइनस मिलकर क्या हो जाएंगे माइनस, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस छः और यहाँ पे क्या है नौ माइनस वन, ठीक है। अब देखो यहाँ पे कैसे सॉल्व कर देंगे, एक बटे के दो, अब यहाँ पे ये सात एक मिलकर हो जाएगा आठ, और फिर आठ छः के आपका हो जाएगा अड़तालीस, फिर यहाँ पे माइनस, और यहाँ पे नौ में से एक गया छः बचेगा, ठीक है। तो छः का मल्टीप्लाई जब छः में आप करोगे, सॉरी आठ बचेगा ना, नौ में से एक गया आठ, यहाँ पे आठ लिखना है इस तरह से आपको, ये हो जाएगा आपका एक बटे के दो, और ये हो जाएगा फोर्टी एट माइनस आठ छः के अड़तालीस, फोर्टी एट। जब ये कट कर जीरो हो जाएगा, one upon two into zero बराबर जीरो, तब ये बिंदु क्या है, एक दूसरे के संरेख है, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन हंड्रेड वन परसेंट जरूर आता है आपके board एग्जाम में, इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से आपको तैयार कर लेना। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।